दोस्तों Qrmp GST return की जो स्कीम है वो 1 जनवरी 2021 से शुरू हो गई है। काफ़ी सारे डीलर इस स्कीम में इन्वॉल्व भी हुए हैं। तो दोस्तों उन डीलरों की जो G S T R three B भरने की जो लाइबिलिटीज है वो मंथली से हटके चाहे क्वार्टरली जरूर हो गई है, लेकिन अभी भी दो ऐसी जिम्मेवारियां उनकी बनी रहेगी जो उन्हें हर मंथ पूरी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम प्रैक्टिकली रूप से ये सीखने वाले हैं कि कौन सी ऐसी दोनों लाइबिलिटीज है जो उन्हें हर मंथ पूरी करनी ही पड़ेगी और Qrmp GST की रिटर्न हम टैली प्राइम सॉफ्टवेयर से किस तरीके से तैयार करेंगे, IFF summary हम टैली सॉफ्टवेयर से किस प्रकार एक्सपोर्ट करेंगे, उसे जीएसटी के ऑफलाइन टूल में हम किस तरीके से इंपोर्ट करवाएंगे और उसे किस तरीके से इजीली तरीके से हम जीएसटी के पोर्टल पर अपलोड भी करना सीखेंगे। तो दोस्तों ये सब कुछ आज हम 100% प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप एक सेकंड भी स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देख लेना, क्योंकि ये वीडियो एक अकाउंट के फ्रेशर स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को कर देना लाइक, अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर Tally accounting software, VG accounting software, Factex accounting software, Marg accounting software, इन सभी की प्रैक्टिकल वीडियो लगातार अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस बात को समझते हैं भी Qrmp GST return है क्या। तो दोस्तों ऐसे डीलर जिनके जो टर्नओवर है वो 5 करोड़ से कम है, जो अभी तक G S T R three B को मंथली हम फाइल कर रहे थे, उनकी अब G S T R monthly की लाइबिलिटी हट के वो क्वार्टरली यानी कि हर तीन तीन महीने से उस रिटर्न को फाइल करेंगे। क्यूआरएमपी यानी कि क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट। तो दोस्तों उस उन डीलरों को जिन्होंने क्यूआरएमपी स्कीम में इन्वॉल्व हुए हैं तो उनकी जो टैक्स की जो लाइबिलिटीज है वो हर मंथ बनी रहेगी, यानी कि जितना उनका टैक्स है, जैसे कि अब जनवरी 2021 से स्टार्ट हो गया है, तो जितना जनवरी 2021 का यानी कि 1 जनवरी से लेके 31 जनवरी तक अगर उनका टैक्स जीएसटी का जो टैक्स है आउटपुट बनता है तो उन्हें 20 फरवरी तक यानी कि नेक्स्ट मंथ के 20 डेज तक उन्हें गवर्नमेंट को ऑनलाइन डिपॉजिट करवाना होगा। लेकिन जो रिटर्न है वो 1 जनवरी से लेके 31 मार्च तक 3 महीनों का समरी है जो इकट्ठी थ्री बी में देनी होगी। तो दोस्तों इस वीडियो हम ये सीखने वाले हैं भी हम किससे पता चलेगा कि हमारा जो जीएसटी का जो टैक्स की लाइबिलिटीज है वो कितनी बनती है और उसे हम किस तरीके से कैलकुलेट करके देखेंगे। तो दोस्तों हमेशा की तरह कंपनी यहाँ पे मेरे पास ओपन है। तो सबसे पहले हम डे बुक में जाके हमारी टोटल ट्रांजैक्शन आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ। डिस्प्ले पर हम जाएंगे और उसके बाद में डे बुक पर और F2 से मैं करके, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जनवरी मंथ की भी ट्रांजैक्शन करी हुई है, कुछ फरवरी मंथ की है और एक मार्च मंथ की भी है। तो इन अगर तीन महीने का अगर हमारे पास डाटा होगा तो हम Q R M P G S T return three B किस तरीके से तैयार करेंगे। और हमें सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है, वो जो ध्यान रखने वाली बात है टैक्स डिपॉजिट करवाने से पहले की है, वो है अभी अगर हमने किसी रजिस्टर्ड पार्टी को हमने सेल किया है, यानी कि बी टू बी की जो हमारी ट्रांजैक्शन हुई है, तो उसकी डिटेल हमें तेरह तारीख तक ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड करनी जरूरी है। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन तेरह तारीख तक अपलोड नहीं करोगे तो जो आपका बायर है वो उसके जी एस टी आर टू के अंदर आपका जो इनवॉइस है वो शो नहीं करेगा। तो दोस्तों ऐसे में आपके साथ उनकी जो बिजनेस डीलिंग है वो भी थोड़ा सा इफेक्टेड हो सकती है। तो इसलिए हम कोशिश करें अगर हमने हर मंथ में चाहे एक डीलर है चाहे वो बीस डीलर है, जितने भी रजिस्टर्ड डीलरों को हमने सेल करी है तो उनके जो डिटेल है वो तेरह तारीख तक पोर्टल पर अपलोड कर दें। तो दोस्तों ये सब बातें आज हम टेली सॉफ्टवेयर से सीखने वाले हैं कि हम किस तरीके से इसको एक्सपोर्ट करेंगे IFF summary को, यानी कि इनवॉइसिंग फर्निशिंग फैसिलिटी को। तो दोस्तों सबसे पहले हम पोर्टल पर जाके हमें एक ऑफलाइन टूल है जो डाउनलोड करना पड़ेगा, ताकि हमारी जो जीएसटी की IFF की जो समरी है वो आसानी से हम इजीली टेली इस पोर्टल पर अपलोड कर सकें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जीएसटी के पोर्टल पर जाना होगा और जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपको दिखेगा रिटर्न ऑफलाइन टूल्स वर्जन 3.0.0। तो इसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो जैसे हम डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक आर की फाइल है जो ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों ओपन जैसे ही फाइल हमारी ओपन होएगी तो हमारे पास ये इस तरीके के जीएसटी ऑफलाइन टूल्स का ये फाइल है जो डाउनलोड हो जाएगा। ये लगभग ये तीस एम बी की फाइल है और जैसे हम इस फाइल को एक्सट्रैक्ट करेंगे तो जीएसटी ऑफलाइन टूल एक अलग से फोल्डर आ जाएगा और इसमें जो जीएसटीआर जीएसटी ऑफलाइन टूल है इस सेटअप को हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो जैसे हम इंस्टॉल करेंगे तो ये जो ऐप है ये हमारा डेस्कटॉप पे आ जाएगा, इस टाइप का ये ऐप होएगा और इस ऐप के थ्रू हम IFF की समरी है जो तैयार कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम टेली प्राइम सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं और हम सबसे पहले मंथली एक बार G S T R one को देखते हैं और दोनों में हमें पता चलेगा हमारी जो जीएसटी की लायबिलिटीज है वो बनती है या नहीं बनती है, यानी कि टैक्स डिपॉजिट करवाने की। तो इसके लिए सबसे पहले हम टेली के होम पेज पे यानी कि गेटवे ऑफ टेली पर आके हम आएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर और उसके बाद हम आएंगे जीएसटी रिपोर्ट्स पर और उसके बाद में जीएसटीआर वन को करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक मंथ का लेंगे, एक जनवरी से लेके और इकतीस जनवरी तक का। तो दोस्तों चाहे आप टेली प्राइम सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो, चाहे आप Tally dot E R P nine software use कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बस जो भी आपने ट्रांजैक्शन करी है तो आप रिटर्न क्रिएट करते वक्त आप ये देख लेना कि आपकी जो ये अनसर्टेन ट्रांजैक्शन है तो वो जीरो रहनी चाहिए।
यानी कि इसमें किसी भी टाइप की कोई एरर नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों आप देख रहे हो जो हमारी जो टोटल सेल है 1 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक की, वो टैक्सेबल वैल्यू उसकी आ रही है इकतालीस हज़ार नौ सौ उनचास रुपये और सत्रह पैसे की। और इसमें हमने एक बी टू बी यानी कि रजिस्टर्ड डीलर को गुड्स सेल किया हुआ है और कुछ हमारी बी टू सी की यानी कि अनरजिस्टर्ड को सेल है। तो दोस्तों अब हमारी लाइबिलिटीज बन जाती है भी हमने जो बी टू बी को जो सेल किया है वो हमें पोर्टल पर दिखाना जरूरी है। तो इसे हम किस तरीके से दिखाएंगे, तो दोस्तों आपको एक सिंपल तरीका बता देता हूँ, क्योंकि अगर हम ऑनलाइन पोर्टल पर जाके हम देखते हैं, जैसे हम रिटर्न डैशबोर्ड पर आएंगे और इसे एक बार मैं वापस लॉगिन कर लेता हूँ, ये लॉग आउट हो गया है। तो दोस्तों ये हमने इसको लॉगिन दोबारा कर लिया है। तो हम जैसे हम रिटर्न डैशबोर्ड पर जाएंगे और उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2021 रहेगा और पीरियड जनवरी को हम सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम जनवरी मंथ की जो IFF summary है वो हम अपलोड करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर दिखेगा इस ऑप्शन के अंदर ये detail of outward supplies of good of service we invoicing furnishing facility यानी कि IFF summary. तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये ऑप्शन आ जाएगा बी टू बी वाला। हम इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये जो सारा जो रिकॉर्ड होगा वो हमें देर आर नो ऑप्शन, इसे हम एड डिटेल पर क्लिक करेंगे तो हम ये जो जितने भी हमारे पास बी टू बी के जो रिकॉर्ड रहेंगे उन्हें हम मैनुअल रूप से यहाँ पर लिखना पड़ेगा। उनका जीएसटी नंबर, इनवॉइस का नंबर, इनवॉइस की डेट, प्लेस ऑफ सप्लाई, उसकी टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, टोटल इनवॉइस की वैल्यू है, यानी कि ये सब कुछ हमें मैनुअल रूप से यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो दोस्तों इसमें काफ़ी सारी गलती होने की भी संभावना रहती है, तो इसलिए हम इसे कोशिश करेंगे भी इस समरी को हम मैनुअल रूप से टाइप नहीं करके हम टैली सॉफ्टवेयर से एक एक्सेल फाइल जनरेट करेंगे, वो एक्सेल फाइल को ही हम इस पोर्टल पर इंपोर्ट करवाएंगे। तो वो किस तरीके से करवाएंगे, तो सबसे पहले हमें हमेशा की तरह जी एस टी आर वन जो हम एक्सेल में एक्सपोर्ट करते हैं हम एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो दोस्तों हमने एक्सपोर्ट करने के लिए हम जाएंगे यहाँ पर इस एक्सपोर्ट ऑप्शन पे, चाहिए तो आप एल्ट ई बटन का भी यूज कर सकते हो। तो हम एल्ट ई करेंगे तो भी हम ई रिटर्न पर आ जाएंगे और ई रिटर्न पर इंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद जो फाइल फॉर्मेट है वो हम एक बार एक्सेल रख रहे हैं और उसके बाद में हमारे जो फाइल फोल्डर पाथ है वो किस लोकेशन पे जाके सेव हो रहा है और उसके बाद में इस फाइल का नाम यानी कि G S T R one एक जनवरी से लेके इकतीस जनवरी तक, और उसके बाद हम इसको ऑल वाउचर रखें और इसे करेंगे सेंड। तो अब ये जो हमारा G S T R one है जो ये एक्सपोर्ट हो चुका है। तो दोस्तों अब जब ये एक्सपोर्ट होएगा तो इसमें सारी समरी आएगी, बी टू बी आएगा, बी टू सी भी आएगा, डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, वो सब कुछ आएंगे एच एस एन वाइज वगैरह। लेकिन IFF की समरी में हमें केवल दो ही बातें में देनी होगी, अगर आपने बी टू बी को कोई सेल किया तो, या फिर बी टू बी को आपने कोई क्रेडिट नोट या डेबिट नोट इशू किया है तो, सिर्फ दो ही समरी देनी है। हमें कोई बी टू सी की समरी IFF summary में देने की जरूरत नहीं है।
तो दोस्तों अब हमारे पास इसके अंदर तो सारा डाटा आ चुका है, लेकिन हमें चाहिए केवल बी टू बी का ही रिकॉर्ड। तो दोस्तों बी टू बी का रिकॉर्ड हमें सिंगल चाहिए तो दो तरीके से हम कर सकते हैं। पहला, जितने आपके पास अलग से जितने भी सीटें बनी हैं आप इन सबको यहाँ से एक एक करके डिलीट कर दो, या फिर आप इसको मिनिमाइज करेंगे, हम डेस्कटॉप पर एक नया एक्सेल का फाइल क्रिएट करेंगे, न्यू पर जाएंगे और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट को हम इंपोर्ट करेंगे और इसका हम नाम चेंज कर देंगे जनवरी 2021। इसको हम ओपन करेंगे और उसके बाद में जो हमारी रिटर्न की जो एक्सेल फाइल है इसे हम ओपन करेंगे और बी टू बी की जो सीट है इसे हम कर लेंगे यहाँ से कॉपी। इस सभी को सेलेक्ट करेंगे, इसको बी टू बी का डाटा आप देख रहे हो एक ही रिकॉर्ड है हमारे पास, इसको हम यहाँ से करेंगे कंट्रोल सी और उसके बाद में जो हमने अलग से फाइल क्रिएट करी है उसे हम कर देंगे पेस्ट और इस फाइल को वापस हम यहाँ से कर देंगे सेव और इसको कर देंगे क्लोज और इसे भी कर देंगे क्लोज। तो अब उसका जो रिकॉर्ड है वो हमारा इस फाइल में सेव हो चुका है। इस तरीके से अगर आपके पास क्रेडिट नोट डेबिट नोट है तो भी हम इस सी टू में कर सकते हैं, लेकिन अभी हमारे आप देख रहे हो टेली इस सॉफ्टवेयर में कोई क्रेडिट या डेबिट नोट नहीं है, ये बिल्कुल नाइन बी का ऑप्शन है जो बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है। तो अब इससे हमें इंपोर्ट हमने कर लिया है। अब हम जाएंगे जीएसटी इसका जो ऑफलाइन टूल है इस पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद में हमें करना होगा upload new invoice other data for return, तो हम करेंगे न्यू पर क्लिक और उसके बाद में आपको पहला ऑप्शन आएगा यहाँ पर G S T R one I F F, तो हम इसको ये सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद में G S T number of suppliers यानी कि जिसकी रिटर्न हम फाइल कर रहे हैं जीएसटी नंबर हम देंगे, फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस रहेगा और उसके बाद में टैक्स पीरियड हमारा रहेगा यहाँ पर जनवरी और उसके बाद is S E Z tax payer, अगर आप S E Z tax payer की कैटेगरी में आते हो तो यस करोगे, अदरवाइज आप इसे नो करोगे। उसके बाद में is tax payer quarterly filer यानी कि क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेंगे, बिल्कुल करेंगे, यस करेंगे और उसके बाद में ऑप्शन आएगा प्रोसेस का, तो जैसे प्रोसेस करेंगे एक बार हमें इसको सब डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, हम इसे भी कर देंगे यस। तो अब आप देख रहे हो अगर यहाँ पर अगर हम मैनुअली रूप से टाइप करेंगे सभी को तो काफ़ी सारा टाइम हमारा लगेगा, तो इसलिए हमारे पास एक ऑप्शन आएगा यहाँ पर इंपोर्ट फाइल का, तो हम इस इंपोर्ट फाइल पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम इंपोर्ट फाइल पर क्लिक करेंगे तो हमारे से पूछेगा इंपोर्ट एक्सेल, हम इंपोर्ट एक्सेल पर हम क्लिक करेंगे तो हमें वो फाइल का नाम हमें देना है जो हमने क्रिएट करी थी। तो हमने जनवरी डेस्कटॉप पे किया था ये जनवरी 2021 के नाम से, और हम इसे करेंगे ओपन। तो एक पूछेगा आर you sure, इसको करेंगे यस। तो हो सकता है कुछ टाइम ले ले।
तो इस तरीके से आपके पास ये सक्सेस का मैसेज आ जाएगा। और अब हम जाएंगे व्यू समरी पर। अगर आपके जाके देखेंगे तो आप देख रहे हो इस व्यू समरी में जो टोटल इनवॉइस थे, जितने भी इनवॉइस होंगे वो सारी समरी आपको यहाँ पर शो कर देगा। तो दोस्तों अगर हमें इसकी अब जेसॉन फाइल अगर हमें तैयार करनी हो तो अब यहाँ पर ऑप्शन आएगा जनरेट फाइल का। हम जनरेट फाइल पर क्लिक करेंगे तो अब हमारे लिए जेसॉन की फाइल है जो ये क्रिएट कर देगा। तो हो सकता है जेसॉन फाइल की क्रिएट करते वक्त भी थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो इस तरीके से ये following file has been generated, इस तरीके ये जेसॉन की जो फाइल है डाउनलोड सेव हो जाएगी। लिंक पर डाउनलोड करेंगे तो ये फाइल है जो हमारी यहाँ पर जेसॉन की फाइल है जो डाउनलोड हो चुकी है। अब इसमें शो फोल्डर पे हम क्लिक करेंगे। अब जहाँ पर भी हम इसे रखना चाहिए इसे कॉपी करके हम इसे डेस्कटॉप पर हम सेव कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे करेंगे इसको पेस्ट। तो अब उसके बाद हमें जाना पड़ेगा हमारे जीएसटी के पोर्टल पर। तो हम इसे करेंगे क्लोज और जीएसटी के पोर्टल पर हम जाएंगे, डैशबोर्ड पर हम जाएंगे और फाइलिंग रिटर्न पर, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करेंगे जनवरी, और अब इसे हम प्रीपेयर ऑफलाइन इस पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम इस पर प्रीपेयर क्लिक करेंगे तो हमें इनवॉइस अपलोड यानी कि चूज फाइल, जो अभी हमने जेसॉन फाइल जो हमने रेडी करी थी उस फाइल को हमें यहाँ से अटैच करना पड़ेगा और हम इसे करेंगे ओपन। तो अब इस तरीके से आप देख रहे हो इसके अंदर जो सारी रिटर्न है वो हमारी एक्यूरेट है जो आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से हम इसे पोर्टल पर अपलोड कर देंगे। तो ये तो था हमारा Tally Prime सॉफ्टवेयर से हम IFF की जो समरी है वो किस तरीके से एक्सपोर्ट कर सकते हैं अगर हमारे पास बी टू बी के इनवॉइस ज़्यादा हो तो। तो दोस्तों अब हमारी जो लायबिलिटीज बनती है वो हम ये देखना है कि हमारा जीएसटी का जो टैक्स की जो लायबिलिटीज है वो कितनी बनती है जनवरी मंथ की। तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा जीएसटीआर थ्री बी को। थ्री बी पर आएंगे और उसके बाद हम जनवरी मंथ सेलेक्ट करेंगे एक एक से और इकतीस जनवरी तक, और उसके हम एक बार देख लेंगे नेचर व्यू में जाके। तो जो टोटल हमारी आउटवर्ड सप्लाई है और उस पर जितना टैक्स हमारा बना है वो है पिचहत्तर सौ पचास रुपये और छियासी पैसे, और जो टोटल इनवर्ड सप्लाई यानी कि जो टोटल हमारी परचेज है उस पर जितना हमें इनपुट मिला है वो है आठ हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये और अट्ठावन पैसे, यानी कि अभी भी हमारा जो इनपुट है वो आउटपुट से ज़्यादा आ रहा है। अब कितना ज़्यादा आ रहा है उसे हम देखेंगे।
तो जो इनपुट है वो हमारी तिरासी सौ बयालीस रुपये अट्ठावन पैसे और उसमें आउटपुट हम माइनस करेंगे पिचहत्तर सौ पचास पॉइंट छियासी और इंटर प्रेस करेंगे तो यानी कि सात सौ इक्यानवे रुपये और बहत्तर पैसे अभी हमारा इनपुट है जो एक्सेस है। तो दोस्तों इस तरीके से हम फरवरी मंथ की भी समरी को हम देखेंगे भी फरवरी मंथ के अंदर हमारा जो आउटपुट कितना बनता है। तो वापस यहाँ से हम पीरियड को हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ से। तो दोस्तों अब आप देख रहे हो इस फरवरी मंथ में हमारी टोटल ओनली सेल सेल है, परचेज हमने कुछ भी नहीं करी और उस परचेज पे जितना जो टैक्स हमारा बन रहा है वो है नौ सौ सत्तानवे रुपये और बीस पैसे। तो इस मंथ का तो आईटीसी हमारे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन जो प्रीवियस मंथ का यानी कि जो जनवरी मंथ का आईटीसी था वो था सात सौ इक्यानवे रुपये और बहत्तर पैसे। तो अब हमें आउटपुट जो हमारा आ रहा है नौ सौ सत्तानवे रुपये बीस पैसे और इसमें जो हमारा प्रीवियस मंथ का जो आईटीसी था वो हम करेंगे लेस। तो यानी कि अब टोटल इस फरवरी मंथ की जो हमारी लायबिलिटीज बन जाएगी वो दो सौ पाँच रुपये और अड़तालीस पैसे की लायबिलिटीज हमारी बन जाएगी। तो ये हमें गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराना पड़ेगा। दो सौ पाँच रुपये अड़तालीस पैसे का हम जस्ट भाग दो करेंगे तो यानी कि आधा आधा हमारा जो टैक्स है वो दो सौ पाँच पॉइंट फोर एट डिवाइडेशन बाई दो, तो यानी कि एक सौ दो रुपये चौहत्तर पैसे हमारा सी जी एस टी टैक्स रहेगा और एक सौ दो रुपये एस जी एस टी रहेगा। तो इस तरीके से हमें फरवरी मंथ की जो हर मंथ को हमें कैलकुलेशन करके देखना पड़ेगा। अगर हमारी लायबिलिटीज बन रही है टैक्स की तो हमें नेक्स्ट मंथ के 20 तारीख से पहले पहले गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाना होगा, अदरवाइज हमें 18% इंटरेस्ट के साथ ये जीएसटी डिपॉजिट करवानी पड़ेगी। इसी तरीके से हम मार्च मंथ की भी टैक्स लायबिलिटीज को देख लेते हैं, कितना टैक्स हमें डिपॉजिट करवाना है या नहीं करवाना है। तो सेम वही प्रोसेस हमारा वापस डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर, जीएसटी रिपोर्ट्स पर हम जाएंगे और जीएसटी आर थ्री बी। अब हमें मंथ सेलेक्ट करेंगे 1 मार्च लेके 31 मार्च तक और हम इसे एफ फाइव करके नेचर व्यू में हम देखेंगे। तो जो हमारी टैक्स की लायबिलिटीज है इस मंथ के हिसाब से, तो टोटल जो हमारा आउटपुट टैक्स है वो पाँच हज़ार सैंतालीस रुपये आ रहा है और जो इनपुट जो टैक्स क्रेडिट है यानी कि जितना आईटीसी हमें मिला है इस मंथ में वो सैंतीस सौ अस्सी रुपये का है। तो यानी कि अगर हम सैंतीस सौ अस्सी में से पाँच हज़ार सैंतालीस रुपये और बीस पैसे अगर माइनस करेंगे तो टोटल हमारी जो टैक्स की लायबिलिटीज है मार्च मंथ की वो बारह सौ सत्तावन रुपये और बीस पैसे की रह जाएगी। तो दोस्तों ये हमें गवर्नमेंट को डिपॉजिट नेक्स्ट मंथ की यानी कि अप्रैल 2021 की 20 तारीख से पहले पहले ये भी डिपॉजिट करवाना होगा। तो दोस्तों ये सारी लायबिलिटीज यानी कि जो टोटल हमारी मार्च मंथ की और फरवरी मंथ की, यानी कि फरवरी मंथ में हमारा दो सौ पाँच रुपये अड़तालीस पैसे का लायबिलिटीज था, दो सौ पाँच रुपये अड़तालीस पैसे और बारह सौ सड़सठ रुपये और बीस पैसे हमारी मार्च मंथ की लायबिलिटीज है। तो टोटल हमारी दोनों मंथ की जो टैक्स लायबिलिटीज बन जाएगी वो चौदह सौ बहत्तर रुपये और अड़सठ पैसे बन जाएगी। तो हमें इसे एक बार बैलेंस शीट में भी जाके वेरीफाई करेंगे।
इतना ही हमारा लायबिलिटी आ रहा है या नहीं आ रहा। बैलेंस शीट पर हम जाएंगे, एल्ट एफ वन के साथ डिटेल ओपन करेंगे तो अब यहाँ पर भी आप देख रहे हो जो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में ये भी चौदह सौ बहत्तर रुपये और अड़सठ पैसे का टैक्स लायबिलिटीज शो कर रहा है। तो इस तरीके से यानी कि हमारी जो टैक्स की कैलकुलेशन है वो बिल्कुल एक्यूरेट जा रही है थ्री बी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों इस तरीके से हमें टैक्स की डिपॉजिट की कैलकुलेशन हर मंथ को देखते हुए करनी पड़ेगी। तो दोस्तों हम इस तरीके से टैली सॉफ्टवेयर से हम IFF की समरी को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और मंथली जो हमारी टैक्स की जो लायबिलिटीज है उसे भी हम देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर हमें जो Qrmp scheme में जो G S T three B हमें से वो समरी तैयार करनी पड़ेगी G S T three B की, तो वो हम जी एस टी थ्री पे जाएंगे और उसके बाद हम यहाँ से पीरियड देंगे एक एक यानी कि 1 जनवरी 2021 से लेके 31 मार्च 2021 तक का। तो ये जो टोटल हमारी जीएसटी की समरी है वो तैयार हो जाएगी। हम इस, इसको भी एक्सेल में एक्सपोर्ट करके हमेशा की तरह जैसे हमें मंथली कर रहे थे हमें सेम वही प्रोसेस यूज़ करना है, लेकिन डिफरेंस इतना ही है कि अब हमें जो पीरियड यहाँ पर देना है वो अब 3 मंथ का एक साथ देना पड़ेगा G S T R three B को टेली प्राइम सॉफ्टवेयर से एक्सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपकी किसी भी टाइप की कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। और अभी तक आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।